इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ibugesic AP Tablet एक दर्द निवारक दवा है। इसका इस्तेमाल रूमेटॉइड आर्थराइटिस, एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस और ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी स्थितियों में दर्द और सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। इसका इस्तेमाल मांसपेशियों में दर्द, पीठ दर्द, दांत दर्द या कान और गले में दर्द से राहत देने के लिए भी किया जा सकता है। Ibugesic AP Tablet को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जाना चाहिए। आपको इसे नियमित रूप से अपने डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लेना चाहिए। आपके दर्द के लेवल और आपकी ज़रूरतों के अनुसार आपका डॉक्टर आपकी Dose और Dose के बीच समय के अंतर को बदल सकता है। डॉक्टर द्वारा बताए गए Dose से अधिक मात्रा में या अधिक समय के लिए इसका इस्तेमाल न करें। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, उल्टी, पेट दर्द, भूख में कमी, सीने में जलन और डायरिया यानी कि दस्त शामिल हैं। अगर इनमें से किसी भी साइड इफ़ेक्ट से आप परेशान हैं या समय के साथ वो ठीक नहीं होते हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपको वैकल्पिक दवा देकर या Dose को एडजस्ट करके आपका डॉक्टर इन साइड इफ़ेक्ट को कम करने के या उनकी रोकथाम के तरीकों से आपकी मदद कर सकता है। हो सकता है यह दवा हर किसी के लिए उचित न हो। इसे लेने से पहले अगर आपको दिल, किडनी, लिवर से संबंधित कोई समस्या है या पेट के अल्सर हैं तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह आपके लिए सुरक्षित है, अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टरों से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।